नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, सर्वप्रथम सभी विद्यार्थियों को एवं समस्त देशवासियों को जन्माष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज जन्माष्टमी का पावन पर्व है। हमारे देश में बहुत अच्छे से जन्माष्टमी का पर्व मनाया जा रहा है। इसी के साथ एमपी पीएटी की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए आज खुशखबरी है कि पीएटी परीक्षा की डेट आउट हो चुकी है। मध्य प्रदेश में प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड इस परीक्षा को कंडक्ट कराता है। ये जो परीक्षा है इस वर्ष 2022 के लिए इसकी डेट है 15 और 16 अक्टूबर, शनिवार रविवार के दिन ये परीक्षा ली जाएगी। दोस्तों, मैं आज आपको इस परीक्षा के बारे में कुछ जानकारी देना चाहता हूं, जिसमें कब परीक्षा है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट हमारे को फॉर्म भरते समय लगेंगे, कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, फीस क्या है और हमारे फॉर्म में अगर कोई दिक्कत आती है तो करेक्शन कब तक करा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहें, आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी है। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो सर्वप्रथम हम देखते हैं कि परीक्षा जो होने वाली है एमपी पीएटी 2022 की, ये 15-16 अक्टूबर 2022 शनिवार रविवार के दिन है, जिसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म जो भरे जाएंगे वो स्टार्ट होंगे 31 अगस्त से, 31/8/2022 से प्रारंभ होकर अंतिम तिथि है 14/9/2022। इस बीच आप आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों, अगर फॉर्म में कोई करेक्शन आता है, संशोधन आता है, वैसे हमें कोशिश करना है कि किसी प्रकार के संशोधन की कोई गुंजाइश ना रहे। फॉर्म भरते समय बड़ी सावधानी बरतें। फिर भी अगर कुछ दिक्कत आती है तो संशोधन करवाया जा सकता है 31/8/2022 से लेकर 19/9/2022 के बीच। अगर हम परीक्षा शुल्क की बात करें तो जो अनारक्षित विद्यार्थी हैं उनके लिए हम देखते हैं कि पांच सौ रुपये का शुल्क है, ये फॉर्म का शुल्क हो गया। इसी प्रकार से अन्य पिछड़ा वर्ग हो, एसटी कैटेगरी हो, एससी कैटेगरी हो, उन सभी के लिए शुल्क जो है वो ढाई सौ रुपये है। साथ ही अगर हम एमपी ऑनलाइन के थ्रू फॉर्म भरते हैं, कियोस्क के थ्रू भरते हैं, तो साठ रुपए का शुल्क उन्हें देना होगा। इसके अलावा अतिरिक्त रजिस्टर सिटीजन यूजर के उससे भरते हैं तो बीस रुपए का पोर्टल शुल्क आपको और अतिरिक्त देना होगा। तो ये हमने एग्जाम डेट और संशोधन के बारे में बात की। अब ये जो एग्जाम है इसके लिए हम समय सारणी जरा देख लेते हैं। ये जो परीक्षा है पंद्रह सोलह अक्टूबर 2022 शनिवार या रविवार के दिन होगी। ये दो में से किसी एक दिन आपकी एग्जाम डेट हो सकती है। साथ ही हम देखते हैं कि दो शिफ्ट में एग्जाम होने वाली है, फर्स्ट पाली और यहां पर हम बोलेंगे सेकंड जो शिफ्ट है, सेकंड जो पाली है, एक सुबह के समय रहेगी प्रातः और दूसरा रहेगा दोपहर के समय। तो अगर आपका फर्स्ट शिफ्ट में आता है, मॉर्निंग टाइम रहता है, तो रिपोर्टिंग टाइम जो है ये है सात से आठ बजे के बीच में। और इसके बाद महत्वपूर्ण निर्देश पढ़ने के लिए आपको आठ पचास से नौ बजे तक का समय दस मिनट का दिया जाएगा और नौ बजे से परीक्षा प्रारंभ होकर बारह बजे तक चलेगी। तीन घंटे तक आप उत्तर अंकित कर पाएंगे।
इसी प्रकार से अगर दूसरी शिफ्ट में है तो इसमें रिपोर्टिंग टाइम दोपहर में 12 से 1 बजे है। निर्देश पढ़ने के लिए 1:50 से 2 बजे तक 10 मिनट दिए जाएंगे और इसके बाद 2 से 5 बजे तक उत्तर अंकित कर सकते हैं 3 घंटे के अंदर। आप ये बात विशेष रूप से ध्यान रखें कि रिपोर्टिंग टाइम या उससे थोड़ा पहले ही अपने सेंटर पर पहुंच जाएं। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कि कुछ आवश्यक निर्देश टिप्पणी यहां पर दी है, इनका हमें जरूर ध्यान रखना है। अभ्यर्थी का आधार पंजीयन अनिवार्य है। आधार अगर कार्ड आपके पास नहीं है तो आप परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। अगर आपके पास नहीं है तो जल्दी से जल्दी बनवाने की कोशिश करें। इसके साथ ही आपको फोटोयुक्त पहचान पत्र लेकर जाना है। ये जो पहचान पत्र है ये ले जाना अनिवार्य है, जिसके अंतर्गत हम मतदाता पहचान पत्र, PAN card, Aadhaar card, driving licence, passport, इनमें से कोई एक चीज रख सकते हैं। इसके अलावा ई आधार कार्ड भी आप ले जा सकते हैं, लेकिन याद रखना ई आधार कार्ड तभी मान्य होगा जब IDAI के द्वारा ये वेरीफाइड होगा, सत्यापित होगा, तो ही ई आधार कार्ड को मान्य किया जाएगा। इसके अलावा हम देखते हैं कि मूल पहचान पत्र में अगर आपने आधार कार्ड के अलावा कोई और चीज डाली है तो वो आपको लेकर जाना है। साथ ही आधार कार्ड या ई आधार कार्ड आपको अनिवार्य रूप से लेकर जाना है एग्जाम देते समय, तो इस बात को ध्यान में रखें। साथ ही आप एक चीज ध्यान में रखें, बायोमेट्रिक सत्यापन भी अनिवार्य है। बायोमेट्रिक सत्यापन वहां पर किया जाएगा। तो कुछ छात्रों के साथ समस्या रहती है कि उनके जो हाथ है, उंगलियां हैं, अंगूठे की त्वचा चली जाती है, तो वो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आपके फिंगरप्रिंट आने चाहिए वहां पर, तभी आपको प्रवेश मिलेगा। तो आप इस बात का एग्जाम तक ख्याल रखें, अपने जो हाथ की चमड़ी है उसका, त्वचा का ख्याल रखें ताकि आपको वहां बायोमेट्रिक सत्यापन में कोई समस्या ना हो। साथ ही हम लोग देखेंगे कि रिपोर्टिंग के समय तक ही आपको परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया जाएगा। अगर आप लेट होते हैं तो आपको परीक्षा देने की पात्रता नहीं रहेगी, इसलिए आप समय का विशेष ध्यान रखेंगे। साथ ही हम देखते हैं कि ऑनलाइन जो आवेदन क्रमांक है उसी से आपका एडमिट कार्ड निकलेगा, इसलिए आपको ऑनलाइन आवेदन क्रमांक है उसको आवश्यक रूप से संभाल कर रखना है। इसकी एक कॉपी हमेशा आप ऐसी जगह रखें कि हम उससे एडमिट कार्ड निकाल सकें, बाद में हमारा रिजल्ट भी उससे देख सकें। दोस्तों ये मैंने कुछ महत्वपूर्ण निर्देश आपको बताए जो कि साथ में रखने हैं। अब बात आती है कि परीक्षा के जब फॉर्म भरे जाएंगे तो फॉर्म भरने का एक डिटेल वीडियो मैं आपके सामने लेकर आऊंगा कि किस तरह से आप PAT परीक्षा का फॉर्म भरेंगे। लेकिन अभी आपको क्या करना है, फॉर्म भरना अभी स्टार्ट नहीं हुए, 31 से स्टार्ट होंगे। उससे पहले जो आवश्यक दस्तावेज उसमें लगने वाले हैं मैं उनकी जानकारी आपको दे रहा हूं। ये दस्तावेज आप अच्छे से तैयार करके रखें ताकि हम समय से फॉर्म भर सकें। तो आवश्यक दस्तावेज कौन से हैं, तो यहां पर कुछ दस्तावेज दिए जा रहे हैं, इन्हें हम बोल रहे हैं कि अनिवार्य रूप से स्कैन करके संलग्न करना है। आवेदन का जो हमारा फॉर्म रहेगा उसके साथ हमारे को ये स्कैन करके संलग्न करना है। जैसे इसमें हमारे को देना है कलर फोटो, हस्ताक्षर, स्वयं की हस्तलिपि, ये हाथ से लिखी हुई दो तीन लाइनें हैं प्रारूप चौदह के अनुसार। ये मैं आपको बताऊंगा प्रारूप चौदह कैसा है जब हम फॉर्म भरने का वीडियो लेकर आएंगे उसमें। साथ ही आपको जन्म तिथि के प्रमाण पत्र हेतु आठवीं, दसवीं अथवा बारहवीं की जो अंक सूची है ये स्कैन करवाकर संलग्न कराना है। साथ ही अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के जो अभ्यर्थी हैं इन्हें जाति प्रमाण पत्र जो है ये भी स्कैन करके देना होगा। दोस्तों, फोटो के बारे में भी एक महत्वपूर्ण जानकारी है। ये जो कलर फोटो है ये तीन माह से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। जब आप फोटो खिंचवाएं तो सामने रहकर फोटो खिंचवाएं, पीछे का जो बैकग्राउंड है वो व्हाइट होना चाहिए और फोटो के नीचे अपना नाम और जिस डेट में आपने फोटो खिंचवाया है उस दिन की डेट अंकित करना है। और साथ ही पांच फोटो ऐसे संभाल के रखना है जो एडमिशन तक आपको काम आ सके, क्योंकि बाद में जब एडमिट कार्ड आएगा उसी में आपको यही वाली फोटो लगाना रहेगा। साथ में जब एडमिशन कराने जाएंगे तब भी आपको उसी फोटो को लेकर जाना रहेगा। तो आप पांच सात फोटो खिंचवा के रखें ताकि किसी प्रकार की हमें कोई समस्या ना हो। तो दोस्तों, अभी मैंने आपको एग्जाम की जानकारी, फॉर्म के साथ लगने वाले आवश्यक दस्तावेज, इनकी जानकारी आपको दी है। जब फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे तब मैं एक डिटेल वीडियो लेकर आऊंगा जिसमें किस प्रकार से फॉर्म भरना है हमें, मैं इसकी संपूर्ण जानकारी आपको दूंगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर समस्त देशवासियों को जन्माष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं।